हेलो गाईज वेलकम बैक टो हम यूटूब चैनल से विल टेक्निकल तो आज यह जो वीडियो है जो आप सामने देख रहे हो जो एक्शली एक कमर्शिल बिल्डिंग के लिए फॉंडेशन का काम हो रहा है तो यहाँ पर यह जो सारी चीज है यहाँ पर कमबाइन फुटिंग क सतने हां पर होने वाला है तो इसे लेकर जट सारी चीजे में पार्ट बाई पार्ट इसको आपको बताता चला जाओ फॉंडेशन के लिए फिर आपका जो इसका बीवेस तयार होगा उसका जाली कैसे बीचाया जा रहा है उसका जो हम लोग यहाँ पर स्टीर यूज करने व और इसमें पार्ट बाई पार्ट मैं सबस्क्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो इससे आपको हमारे लेटेशन का काम करना शुरू करता है तो मतलब जब excavation जब होता है फुछ excavation पहले सबसे पहले आपको क्या करना होता है कि जो आपका design है उस design के according आपको layout त्यार करनी होती है जैसे यहाँ पर आप जो थेट देख रहे हो बेटर होता है अगर आपका रिसिदेंशल बिल्डिंग है तो मैनली हो जाएगा क्योंकि वहां पर चार फिट-पांच फिट के सबसे होता है चार फिट बहुत बचता है उसे आपका फास्ट हो जाता है कम तो यहां पर आट फिट है यहां पर जो स्कैवेशन का वक हुआ था वह अपका हम लोग ने जैसे भी से कराया था और फिर फिलहाल अभी यहां पर यहां पर यह स्कैवेशन प्रोसेस अल्मूस्ट कम्प्लीट हो गया है और इसके नीचे में जो हमारा बेस अफ़ फुटिंग के लिए जो हम पे बैशाते हैं यहां पे स्टील बैचाई ही विए घuity कर इसके ल करना है इसके एक कवर के लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि आपका excavation जो depth है वो depth perfectly हुआ या नहीं हो है डूसरी चीज़ आपको यह जा सकना है कि जब आप excavation complete करोगे तो dressing करना manually dressing करना बहुत जरूर है तो क्यों कि JCB से क्या होता है कि वह perfection नहीं आता है ठीक है उस perfection के लिए जो डेफ्ट रहे आपका जो बेस रहे जहां पे आपका डेलिवर होने बाला है जो आपका स्वाइद होगा उस पर लेवल रहना बहुत ज़रूरी है तो जैसे भी इसे पॉफेक्ट लेवल नहीं होता है तो फिर उसके बाद अपको इसको मैनवली करना होता है मैनवली में थोड़ा बहुत भी रह जाता है वह थोड़े बहुत कम लोग पीसी सी में कवर कर लेते हैं बट एड़ एंड पीसी सी आपका लेवल एकदम पॉफेक्ट होना चाहिए लेवल में रहना चाहिए तो जब भी आप देखो प्रॉब्लम क्या होता है ना कि जब आप एक रेशिडेंशल बिल्डिंग बनाते हो या कोई कॉंट्रक्टर कर रहा है तो अगर क्या कि वहां पर बेसिक थमरू या फिर अपना साई एक्स्पिरेंस के सबसे भी काम करा सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीकर कि रेस्टीडेंशल बीडिंग बहुत सारी चीज़ें अलग, almost common रहती है, load factors हो, life load हो, dead load हो, जो भी चारे सारी चीज़े होती हो, तो उनको analyze करना, वो काफी easy होता है, बहुत हर तक चल जाता है, ठीक है, लेकिन जब आप एक commercial building के तरफ जाते हो, residential को छोड़ कर, तब वहाँ पे जो भी सारी चीज़े हो, वो load analysis के है, बिना नहीं कर सकते हो, और अगर करते हो, तो आप समझो की, बहुत बड़ी mistake कर रहे हो, तो जो सारी चीज़े, including आपकी PCC के ratio भी आपको उसी के हिसाब से करनी होगी, ठीक है, load factor को analyze करके, क्या load है आपका, live load में जो आपका fixed, live load में मैंने आपको बता है, दो तरीके के, types, दो टाइप होत करने के बाद ही आप सारी एक एक चीज, मतलब एक छोटा step भी जो आपको लेना है, वो भी आपको load analysis करने के बाद ही लेना है, जब आप, आप commercial building को design कर रहे हो, ठीक है, so आज को जो वीडियो वस्ति में PCC पर बेस रखने वाला हूँ, मैंने थोड़ा बहुत foundation के बारे बता आज बस PCC, ठीक है, तो यहाँ पर जो हम लोग ने PCC का जो grade लिया है, वो हमने लिया है M7.5, जो की design के हिसाब से है, और M7.5 आपको मालूम होगा, इसकी ratio होती है, 1 is to 4 is to 8, and at last, अगर आपको हमारे civil technical content सच में बहुत अच्छा लग रहा है, तो आप लीव यार इसको like करो चैनल को subscribe करो, और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों को share करो, और अगर आपको किसी भी topic पर वीडियो चाहिए, कोई doubt है, तो अब comment section में बिल्कुल आकर बता सकते हो, otherwise thank you so much, जो आपने अभी तक मुझे जिस सरी कैसा support किया है, thank you